हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टू मैं चैनल, आज मैं आपके लिए बहुती स्वादिश्ट काजू पिस्ता चॉकलेट की रेस्पी लेके आएंग। जो बच्चो को काफी पसंद आएगी और आप इस दीवाली परी से जरूर बनाएं, तो चलिए बनाना सुरूर करते हैं। और व्रेडियो पसंद आती है है तो फ्रेंड्स सेट लाइक जरूर करें। और वेरे चैनल पे बछीड़ हैं सब्सक्राइब करें। चलिए हम चॉकली पुराना, उच्फे हैं, ऑर हम ने कुछ किछ लिए हैं, अवरे कॉझ काजू लिए हैं। तो हम रिके पे heißt पें कर दूआइता के समय करना कि दैखिए यह हमारा राइब फटेट अर्शे से बीन चुका है तब हम गयस समी है और देंगे कट गिसर निकालेंगे पाइट कर लेंगे अलग कर लेंगे इस तम एक ते रुड़े देखिए हमारा पाब्ट तियार कर लेते हैं देखिए हमारा बिस्कुट का पॉडर बन के तयार है अब हम क्या करेंगे इसे हम बॉल में एक आइड कर देंगे और हमने जो ड्राइफुट लिया था उसे अब हम मिक्सर में दरदरा पीछ लेते हैं महीन पेष्ठा में नहीं बनाना है दरदरा पीछना है तो देखिए हमने पीछ लिया है काली और पिस्टा को अब हम भीशेष्ट के चूरा में आइड कर देंगे और देखिए हमने दो डैरी मिर्च चोकलेट लिया है और घौना ठोडशा डाल कर मैं एक दो तयार करेंगे अमें इसा बट नहीं करना मिक्स की सबएंगे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस चछ पर कुछा ल्याद हो crust झाल्य हमें or थोड़ा से हमम मिला लेंगे का इसे माटा गुनते हैं का एक रीब जो तयार का ले हैं आ ऐसे हम मीक्स कर लिया है और हम हाथों में ठोड़ा सो इल लगा लेंगे और और इसके हम थोटी छोटी बना लेंगे आप जो अकार देना चाहो वकार में दे सकते हो तो आप मैं गोल दे रही हूँ देखे इस तरह से काफी टेस्टी होता है और बच्चों को तो काफी फसंद आएगा तो आप इस दिवाली में ट्राइ जरूर करें तो देखे इस तरह हम अगर हम क्या करेंगे हम सारे बॉल्स को चॉकलेट में एड़ करेंगे तो देखिए हमने जे चॉकलेट को मेल्ट करके रखा था उसमें हम बॉल्स को डीप करेंगे तो एक करके हम डाल कर दीप कर लेते हैं पहले देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक करके बॉल्स को कभी बना कर खा सकते हो जब बच्चे जीव करें खाने का तो तो देखिए इसी तरह से सारे चोकलेट को हम कोड़ कर लेंगे और जटपट बनने वाली रेस्पी है मात्र दस मिनट में काफी टेस्टी भी लगती है काजिवर पिस्ता से बनी हुई चोकलेट तर देखिए हमने स कोड़ कर दिया है चोकलेट से आपको मेरी चोकलेट की रेस्पी कैसी लगी अगर वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक जरूर करें तब तक लिए बाय टेक केर मिलते नेक्स वीडियो पर